हेलो दोस्तों आज हम गोबी के पकोड़े बनाने के रेसिपी देखने वादे हैं गोबी के पकोड़े बनाने के लिए यहापर मैंने 500 ग्राम गोबी लिये उसको मैंने पास मेंट के लिए अच्छे से उबार लिया है यहापर 4 पून मैंने चने का आठा लिया यहापर 2 स्पून चावल का अठालिय और लशन को मैंने दरदर पीस लिया है यहापर कड़ी पत्ता है और धनिया मसालों में लाल मिल्च पाउडर गरम मसाला खल्दी पाउड़र अजिवायन यहां पर एक बावल में में अभी गोवी डाल दूंगे हमें जीस आकार का चाहिए हूँ जीस साइज का चाहिए उस प्रकार्च याम उसको काट सकते हैं इसमें अभी चार स्पून चाहिए स्पून यहां पर में पेशन डाल रहे हूँ चावल ट्वाटा दो स्पून पदर पुबला स्पून एक बड़ी पत्ता जोए उसको में बारिक पर रहे हूँ वसा दनिया लाल मिर्च पौडर गरब मसाला बल्दी पौडर हिंग पौड़ा मसाल नमप और राजिगाए इसको भी अच्छे से मेंस कर लेना है सब्सक्राइब के अधा फौडर करके वह पानी डाल ना है इसको जादा धीला भी ने कलना है इस प्पासे पूरा मसाला हमारे गोवी को चीसर लग जाना चाहिए अभी इसको 10 स्वेट के लिए रेज करने के लिए रख देंगे यहाँ पर हमारे 10 मेट अभी लख रोल चुका है यहाँ पर मैंने ग्यास कर कडाई रख दें उसमें और करने के लिए रख दिये ग्यास की ब्लेम अभी मेडियाम करना है और एक एक करके यह सब गोवी तल लेना है अच्छे से एक एक करके अच्छे से तल लेना है इस चोटे में तो भूखोने जब लगती है तब एक खाने के लिए भूखती मज़िदार रखते हैं ग्यास की तेम खूल कर देमें और यहांको अच्छे से क्रिस्पी उने तक अच्छे से तल लेना है यह अमारी विवनकर रेडी हो चुके करारे करारे हो चुके अच्छे से इसको भी प्लेट में निखान लेना है सेम प्रोसेस ऐसे दूसरी बैल्पी में तर लोंगी ऐसे फुल ख्लेम पे उनको तर लेना है क्रिस्पी होने तो यह देखे हैं हमारे गोबी की पकोड़िया भी बनकर रेडी हो चुके यह बाहर से बोथी क्रिस्पी और अंदर से सॉब्ट बने आप इसको एक बार घर पर जरूर बनाका देखिए अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए धन्याद